आवे तू हद शूरम, ना सोच येत कथंचन, अशोच्यो ही हद शूरम, स्वर्गलों के महियते शिवालिक पहाड़ियों की कोद में वसा है लैंसडाउन और यहीं से शुरुवात होती है मद्ध हिमाले की लैंसडाउन, सन 1921 से गड़वाल राइफल्स का घर रहा है गड़वाल राइफल्स की स्थापना सन 1887 में हुई थी गड़वाल रेजिमेंटल सेंटर ना केवल गड़वाल क्षित्र के दिल में बल्कि यहां के सैनिकों के दिल में भी बसता है गड़वाली सैनिक गड़वाल के थ्रेपन क्षित्रों से आते हैं ये सैनिक हिम्मत और जोश से भरे होते हैं क्यूंकि इन्हें हिमाले के कठिन वाता वरण में जीना खुब आता है गड़वाली लोग हमीशा से ही वीर्टा और साहस के कारण जाने जाते रहे हैं अपने इने गुणों के कारण अपने 125 सालों के गौरवपून इतिहास में सारी दुनिया में कई युद्ध जीत कर अपनी गड़वाली रेजिमेंट को गौरवान विद किया है आज गड़वाली सेनिक अपने कंधों पर रॉयल रस्सी गर्व से धारन करते हैं जो इने इनके साहस और इमांदारी के लिए पुरसकार सोरूप प्रदान की गई थी गड़वाली रेजिमेंटल सेंटर गड़वाली युवाउं को कटिन प्रशिक्षन प्रदान कर उन्हें एक शूर वीर सेनिक बनाता है जैसा कि कमांडांट ने कहा इन युवाउं को प्रशिक्षन में सिर्फ एक अच्छा सेनिकी नहीं बलकि एक जिम्मेदार नागरिक भी बनाया जाता है ताकि ये युद्ध क्षित्र के अलावा बाकि दूसरी जिम्मेदारियां भी ठीक प्रकार से संभाल सकें ये एक ऐसा सेंटर है जहां पर सेनिकों को आपसी संबंधों को भी बेहतर बनाना सिखाया जाता है ताकि वो भाईचारी की सच्ची मिसाल बन सकें जैसे आपको मालूम है ये एक सर्विस्मेंट जो है वो तकरीबन 40-42 साल में रिटायर्मेंट होके वापस गड़वाल में चले जाते हैं और एक दूसरा नौकरी ढूनने में उनको बहुत परिशानी आते हैं वैसे नौकरी मिलते हैं खासकर गड़वाल में इसके अलावा परिशानियां आते हैं उनका पेंद एलोंटस पूरा मिलने के लिए भी बेसिकली क्योंकि गड़वाल में कनेक्टिविटी बहुत खराब हैं आमी यूनिट्स बहुत कम हैं और हमने सोचा कि ऐसे रेजिमेंट हमारे एक सविस्मेंट को इनके बारे में जानकारी देना बहुत जुरूवी है गड़वाल रेजिमेंटल सेंटर सेनिकों के भाईचारे का बहुत सम्मान करता है और इसी लिए इस संस्था ने एक कारिक्रम शुरू किया है जिसका नाम है सतत मिलाप चाहिज वो सर्विंग जवांस है जाए वेटर्न से हैं घीर नारीज है और उनके आश्रिद हैं उनके इतों के रक्षा के लिए तालूक रखते हैं और उस दिसा में काम करते हैं इस प्रोजेक्ट को धिरे-धिरे एक संस्ता का रोट दे दिया गया है जिसमें करल अब रेजमेंट खुद इसके पैटरन है और जो वाइसी रिकॉर्ड्स है गलवाल रैफल रेजमेंटल सेंटर के कमडान वो इसके चेर्मेन है और जो रेजमेंटल लेवल पर एक संस्ता है ये उसका सतत्मिलाब सेल वो मेरे अधीम आपर रेकॉर्ड ऑफिस में स उसका पाड़ होता है क्योंकि उसने सारा डोकुमेंटेशन पूर के दरान करना होता है और लोगों को मदद करने होती है कि जो भी उनके ग्रेवैंसे से उनको रेजिस्टर करने में और एक जीडी सुदर जवान जो है टीम में जाता है जो सतत्मिलाब के भर्मन को मैं टीम क की मदद करता है और इस प्रजेट के अंदरगर्थ हम पूरा गड़वाल रीजन को 21 इसों में बाद जया हुआ हुआ हमारे रेजिमन में 21 पल्टने हैं और हर एक हिस्से का रिस्पॉंसिबिलिटी एक एक पल्टन को दिया गया है करवाल रिकॉर्ड्स में उनकी ट्रेनिंग और कैप्सिल के दुरवान एक निर्धारित कृति को उसके बाद उन्हें यहां से फ्लैग आउफ किया जाता है वह ऐसी रिकॉर्ड्स तवारा यह मैं बताना चाहता हूं यहां पर कि यह जो टीम्स है इन्हें बड़े बड़े कठिन और दुर्गम इलापों में भी गुजरना पड़ता है पहाडी सेत्र है और कई नदी नालों को पार करके लोग कठिन सेत्रों में जाके हर परिवार से बिल लेकी कोशिश करते हैं और लेकिन यह एक motivated टीम होती है जिनका aim ultimate यह होता है कि हमें हार बुजर्ग के साथ जाके मुलाकत करनी है और रुटा हालचाल पूछना है इस जजबी के साथ यह टीम में जाती हैं और यह अपने area of responsibility में करीबन 20 से 25 दिन का time गुजारते हैं और उसके बाद फिर इन टीम्स की वापसी अगेन record office में होती है जहाँ पर इनकी debriefing और feedback इन से लिया जाता है सतत मिलाप जिसके कारण यह सैनिक अपने अनुभवी seniors के संपर्क में रहते हैं और मिल जुलकर अपनी परिशानियों को सुलचाते हैं पिछले कई वर्षों से सैनिकों के सतत मिलाप से गढ़वाली सैनिकों के जीवन में बहुत सकरात्मक सुधार हुआ है जिसके कारण भूत पूर्व सैनिकों के अंदर रेजिमेंट को लेकर आज भी अपने पन का भाव है यह तमाम जितना भी वहां से डेटा लाते हैं उसको हम यहां पर अपने डेटाबेस में जोडते हैं और जितने भी ग्रिवेंसिस लेके आ रहे हैं उन्हें फिर कंसर्ण अजेंसिस को हम प्रोग्रेस करते हैं और उनको मॉनेटर करते हैं जब तक उनको फाइनली उनको हालना किया जाए यह सतद मिलाब जैसे ही प्रियासों का एक परिणाम है कि आज की डेट में हमारी गल्वाल राइफल्स में सबसे कम कोट केसिस हैं, सबसे कम लिटिकेसिंस हैं इस जरिये से हमारे एक्सविस्मन दो बहुत फैदा हुआ है, पिछले चार-पांच साल के अंदर लोगों को करोरो रुबया का फैदा हुआ है, हरियस के द्वारा और यहां तक ही एक राइफल्मन की जो वाइफ है, विड़ो है, हलाकि राइफल्मन का डेट हुआ था 1947 में, उनको उमर जो है तकरिबन 90 साल के हैं, उनको 12 लाग से उपर से फैदा हुआ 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 हमें बहुत खुशी होती है कि गड़वाल लाइफल लेजिमेंट सतत्मिलाव की टीम पिछले चार साल से आपे आ रही है और हमारे बारे में एक सब्समें मैं के बारे में पूछ दिये और नए नए इसकीम जैसे पेंशन वेलफेर्स उनके बारे में हमें जानकारी देती है फित खिए गड़वाल लेफल सेंटर की जो सतत्मिलाव टीम है यह कम से कम पूरे साल में हर घर घर के जाकर किसी भी परिवार को दो भी नारिया है उनके पिंशन की समश्या हो पूर सहनी की कोई समश्या हो उनको जो जो आई पर वो नोट करके और उसको वसी समाधन करके ज प्रिस्ट है झालते होगे झाले सक्षेस ऩुफते टिस बडशीν यजन कोने के रहिता है आप्राइटे प्टेम्, प्राइखे हैं कि ग्राष्यों एुञखे चैसे चुछेंगी निनिया जाय प्रचोंतों कि प्रशने करोने विय्हांत। in all the villages that they traverse. These teams are doing a fantastic job. One is very proud to have been part of this regiment and to see that the regiment is taking so much interest in the welfare of veterans and weirnaaris. It's a great job. Well done. Ancai. पिछले कई वर्षों से सैनिकों के सतत्मिलाब से कड़वाली सैनिकों के जीवन में बहुत सकरात्मक सुधार हुआ है जिसके कारण भूदबूर्व सैनिकों के अंदर रेजिमेंट को लेकर आज भी अपने पन का भाव है ये प्रयास बहुत अधिकाते पढ़े और आगे भी हम सब संपर्क में रहें इसी प्रार्थना के साथ हम कड़वाल रेजिमेंट को उसके भवश के लिए शुब काम नाई देते हैं